कि अगर आप नए परिणाम चाहते हैं लाइफ में तो you have to create the new mind, you have to create the new body, you have to create the new gene, you have to create the new energy. जैसे ही आप इसे बदलेंगे तो you will you will find the new people, you will find the new opportunity, you will find the new money, you will find the new success.
नमस्कार मित्रों, चलिए राम सर से फिर कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Sir first of all welcome, मैं फिर से आपका स्वागत करना चाहूँगा कि आपने फिर से हमें समय दिया और हमारे कुछ प्रश्नों का आप उत्तर देंगे। सर, लास्ट सेशन में जो हमारी बात हुई थी, हमारी बात हुई थी Observer Effect के ऊपर, जिसमें आपने तीन लॉज हमें उस दिन बताए थे। आपने पहला लॉ बताया था law of emptiness, second law बताया था लॉ ऑफ रेडिएशन और थर्ड लॉ बताया था लॉ ऑफ इमेजिनेशन। तो मैं चाहूँगा इससे आगे आप कुछ लॉज और बताएं कैसे हम अपने Observer Effect को मजबूत कर Law of Attraction को अपनी ज़िंदगी में लगा सकते हैं।
देखिए, जब हम अपने Observer Effect की बात करते हैं कि जिस चीज़ों को हम ऑब्जर्व करते हैं प्रॉपरली एक इंटेंसिटी के साथ, तो वो चीज़ें हमारी लाइफ में घटनी शुरू हो जाती हैं। ये वो इफ़ेक्ट है। और इसमें मैंने तीन लॉ बताए थे। पहला था लॉ ऑफ एम्प्टीनेस, कि आप अपने जीवन में खाली रख खालीपन रखें किसी चीज़ के लिए ताकि उसकी जगह बने।
जी।
दूसरा था लॉ ऑफ रेडिएशन, कि जो चीज़ आप लेना चाहते हैं यूनिवर्स से वो देना शुरू करें। इसका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है।
जी।
और तीसरा था लॉ ऑफ इमेजिनेशन, यानी कि आप अपने न्यूरॉन्स को, आप अपनी ब्रेन सेल्स को या आप अपने माइंड को एक्टिवेट कर दें जो भी आप पाना चाहते हैं। एक्चुअली लॉ ऑफ इमेजिनेशन he core issue है हमारे Observer Effect का, क्योंकि जब आप इमेजिन करते हैं तो उस चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं इनसाइड, आप अपने ही अंदर।
जी।
अगर हम इसे और आगे ले जाएं तो एक लॉ है, इससे तीन लॉ और मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहला लॉ मैं यहाँ पर शेयर करूंगा लॉ ऑफ क्लियरिटी, यानी कि जब आप इमेजिन कर रहे हो या जो आप अपने गोल बना रहे हो तो आपको क्लियरिटी का पूरा सहारा लेना होगा। You must be clear कि आप चाहते क्या हैं। यहाँ पर आप कुछ लोग गड़बड़ करते हैं कि वो जो नहीं चाहते हैं उसे वो मांगते हैं कि मुझे बीमारी नहीं चाहिए।
जी।
ये कभी भी क्लियरिटी नहीं होगी। Law of Attraction में आपको पूरी तरह से क्लियर होगा होना चाहिए कि आप चाहते क्या हैं, ये नहीं कि क्या नहीं चाहते। यानी कि जो हमारा परिणाम है, आउटकम है, रिजल्ट है, वो आपको पता होना चाहिए कि मुझे यहाँ जाना है, ये नहीं कि मुझे यहाँ नहीं रहना। तो लॉ ऑफ क्लियरिटी में सबसे पहली बात है कि आपका जो गोल है वो क्लियर होना चाहिए।
जी।
दूसरा है उस गोल को पाने के लिए आपके रीजंस क्या हैं या क्यों हैं, वो क्लियर होने चाहिए। अगर वो रीजंस क्लियर नहीं है, वेग है और या उनकी इमेजेस बहुत ब्लर्ड सी हैं, तो आप कभी भी उनको छोड़ देंगे। नहीं भी छोड़ेंगे तो आपके माइंड को एक इंटेंसिफाइड स्टेट में आने के लिए कोई कारण नहीं मिल रहा है। तो जिन लोगों के पास इंटेंसिफाइड इमेजेस होती हैं कारण की, वो उस कारण को पूरा करने के लिए पूरी तरह से ताकत लगाते हैं।
जी।
ताकत का मतलब यहाँ पर है सिक्सटी ट्रिलियन सेल्स आपके जेनेटिक लेवल पर जो एक्सप्रेशंस हैं, प्लस आपके 86 बिलियन न्यूरॉन्स, आपका हार्ट, आपका गट, सब आपकी हेल्प कर रहे हो किसी चीज़ को पाने के लिए। ऐसा कभी नहीं होगा कि एक हाथ आपका इधर जा रहा है, एक हाथ इधर इधर जा रहा है और फिर भी आप सही डायरेक्शन में चले जाएंगे, क्योंकि दोनों तरफ अगर आप आपको खींचा जा रहा है। इसलिए आपके पास इंटेंसिफाइड आई मीन इमेजेस होनी चाहिए, उनकी खूबसूरत फीलिंग्स होनी चाहिए। आपको क्लियर होना चाहिए कि आपको ये चीज़ें पाने के लिए किन किन कमिटमेंट को पूरा करना होगा। आप ये समझ लीजिए कि Law of Attraction बगैर किसी कमिटमेंट के आएगा तो याद रखिएगा आपके पास अपॉर्चुनिटी तो आ जाएगी बगैर कमिटमेंट के, लेकिन अपॉर्चुनिटी में से आपको जो रस निकालना है वो तभी पूरा होगा जब आपके पास कमिटमेंट होगा। तो आपको क्लियरिटी होनी चाहिए कि मुझे मेरे डूज क्या है, मेरे डोंट्स क्या हैं, यानी कि मुझे क्या करना है और मुझे क्या नहीं करना है। आपको ये भी क्लियर होना चाहिए कि जब मैं इस जर्नी पर चल रहा हूँ Law of Attraction की, या मेरा observer effect है, मेरी जो सोच है वो क्या होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि एक सोच तो रोजाना आपकी ये कह रही है yes I am attracting money, पर अंदर से आपके एक आवाज़ आ रही है that I am not worthy enough. यानी कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि मैं धन को चाहता हूँ, पैसे को चाहता हूँ, बढ़िया लाइफ को चाहता हूँ, पर एक तरफ आपके पास ये भी है कि शायद मेरे पास कुछ नहीं आएगा because I am not able to do it.
जी।
या फिर कई बार लोग ये मानते हैं कि अगर मैं अमीर हो गया तो ये सेल्फिशनेस होगी, मैं कहीं अपने रिश्तेदारों से, अपने गांव के, आई मीन अपने कुनबे के लोगों से आगे निकल गया तो शायद वो मुझे हेट करने लगेंगे या डिसलाइक करने लगेंगे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, यानी कि आपके पास क्लियरिटी होनी चाहिए कि आपके थॉट क्या हैं। अगर आपके पास कोई भी ऑब्जेक्शन इनसाइड आ रहा है, अंदर से कोई ऑब्जेक्शन आ रहा है, तो आपको वो हैंडल करने की भी क्लियरिटी होनी चाहिए। ये एक रूल ऑफ क्लियरिटी है।
जी।
इसमें दूसरा जो लॉ है हमारा वो है लॉ ऑफ कंसिस्टेंसी, यानी कि अब आपको परसिस्टेंट होना होगा। पहली चीज़ परसिस्टेंट होना होगा कि आपको लगातार एम्प्टीनेस को क्रिएट करना होगा अपनी लाइफ में। ऐसा नहीं कि एम्प्टीनेस का मतलब है कि हो सकता है कि आपने किसी रंजिश को अभी हटा लिया हो दिमाग से, लेकिन कल आपकी लाइफ में फिर ऐसे कुछ घटना घट गई जिससे आपके अंदर गुस्सा आ गया या रंजिश आ गई, तो उसको फिर लगातार हटाना है। यानी कि आपको कंसिस्टेंट रहना है इसमें। कई बार लोग ये कहते हैं कि एक पूजा की तरह वो करते हैं कि जी आज तो मैं एकादशी का मैंने व्रत कर लिया है तो अब मेरे लिए तो ये होना ही होना है। नहीं, यहाँ पर आपको कंसिस्टेंटली अपने एम्प्टीनेस के लॉ को रेगुलर रेगुलेट करना है, लगाना है। उसी तरह से लॉ ऑफ रेडिएशन के भी लिए आप कंसिस्टेंट रहेंगे, यानी कि आपको रेडिएट करते रहना है इस यूनिवर्स में जो भी चीज़ आप चाहते हैं। मैंने आप कहा था कि अगर हो, आप पैसा चाहते हैं तो पैसा रेडिएट करें, नहीं, लेकिन पैसे का बिलीफ आप रेडिएट कर सकते हैं लोगों के दिमाग में।
एक वर्दीनेस रेडिएट कर सकते हैं, यानी कि आप लोगों को खूबसूरत बढ़िया मैसेज दे सकते हैं, बढ़िया मोटिवेशन दे सकते हैं। जब आप ऐसा करेंगे तो आप रेडिएट कर रहे हैं इसको, तो वो वापस आपके पास ज़रूर आएगा। उसी तरह से इमेजिनेशन है। कई बार लोग क्या करते हैं कि वो अफर्मेशन एक दिन के लिए कर लिया, दो दिन के लिए कर लिया, लेकिन वो कंसिस्टेंट नहीं रहते। तो ये तो वही वाली बात है कि आपने एक वायर को ट्विस्ट किया और फिर ढीला छोड़ दिया, तो वो स्प्रिंग फिर वहीं का वहीं आ गया।
जी।
अगर आप एक परमानेंट चेंज चाहते हैं तो आपको ये रेगुलर करना होगा, कंसिस्टेंटली करना होगा, नहीं तो मैसेज आपका जो यूनिवर्स को है या अपॉर्चुनिटी को है या लोगों तक आपकी जो टेलीपैथी है वो कमज़ोर पड़ जाएगी। इतना ही नहीं, जब आप कंसिस्टेंट नहीं होते तो जो आपके न्यूरल पाथवे हैं वो ही डीजनरेट होना शुरू कर देते हैं, जिसे हम न्यूरल डीजनरेशन भी कहते हैं।
जी।
इसलिए लॉ ऑफ कंसिस्टेंसी, आपको अपने बिलीफ को कंसिस्टेंटली ऑब्जर्व करना होगा कि भाई क्या मैं सचमुच में अपने सही विचारों को, सही बिलीफ को, सही वैल्यूज़ को, सही पहचान को जी रहा हूँ या इसमें डेंट लग रहा है।
जी।
आपको अगर लगता है कि ये डेंट लग रहा है तो भाई उसको ठीक करो, नहीं तो फिर ये लॉ ऑफ कंसिस्टेंसी आपके लिए काम नहीं करेगा।
जी।
आपको अपने एक्शंस की कंसिस्टेंसी बनानी पड़ेगी। और फिर एक लॉ है, मैं इन लॉ को ही पूरा कर देता हूँ पहले, फिर आपके सवाल ले लूँगा अगर कोई होगा तो। एक लॉ है लास्ट का, लास्ट नहीं है मतलब आज का लास्ट है, वो है लॉ ऑफ रिसीविंग। यानी कि जब आपने मांगा है यूनिवर्स से, मैं मांगना वर्ड बोल रहा हूँ लेकिन ये इंग्लिश में इसको सीकिंग कहते हैं, हिंदी में इसको जिज्ञासा करते हैं। जब आप यूनिवर्स से जिज्ञासा करते हैं किसी भी चीज़ की और इन रूल्स को लागू करते हैं तो एक लॉ आता है लॉ ऑफ रिसीविंग, यानी कि अब आप रिसीव भी करें इसको। लॉ ऑफ रिसीविंग को अगर आप समझें तो लॉ ऑफ रिसीविंग बेसिकली आपका एक्शन लेना है। जब आपको कोई मैसेज मिल रहा है, आपने Law of Attraction लगाया, आपने सीकिंग करी, आपने प्रेयर करी, आपने इमेजिनेशन किया और सडनली आपको एक मैसेज मिला अंदर से, क्योंकि your subconscious mind is ignited at that time, और आपका सबकॉन्शियस माइंड एकदम से पुराने रेफरेंस को कुरेदेगा या यूनिवर्स से वो कोई मैसेज लेगा या किसी का थॉट उस आपके थॉट के साथ सिंक्रोनाइज्ड होगा और आपको एकदम से कोई आइडिया आएगा।
जी।
तो उस समय जो आपके पास मैसेज आ रहे हैं इन्हें हम सिंक्रोनिसिटी कहते हैं। यूनिवर्स से जब मिलते हैं आपको, या आपको फीलिंग आ जाती है जिसको हम एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन कहते हैं, तो उस समय आपको एक्शन भी लेना है। जब आप एक्शन लेते हैं तो आप कई बार ऐसा लगता है कि लोगों को ये पता है कि मैं एक्शन कुछ नहीं लूँगा और मेरा Law of Attraction लागू होकर कोई आदमी मुझे घर के सामने दस बीस पचास सौ करोड़ रुपए आई मीन रख कर चला जाएगा।
यही चाहते हैं मोस्टली।
मोस्टली ये चाहते हैं, लेकिन ये गलत, ये गलती कर रहे हैं। बेसिकली आप, मैं कई बार समझाता हूँ, फिर समझा देता हूँ। जब आपने अमेज़ोन वगैरह पे कोई बुक, आई मीन किताब आपने I mean by की है, तो आप पैसा दे देते हैं।
जी।
पैसा देने के कुछ देर के बाद एकदम से आप अपना ट्रैक कर सकते हैं कि अब ये किताब कहाँ आ चुकी है, अब ये किस शहर में आ चुकी है, अब आपके शहर में आ चुकी है, अब ये आपसे कितने किलोमीटर दूर है। फिर एक लास्ट मोमेंट आता है कि अब ये आपके गेट पर खड़ा है ये आदमी। तो जब गेट पर खड़ा है तो फिर आपका काम है कि आप अपने बेड से उठें और गेट तक जाएं। तो जो गेट तक जाने का काम है वो लॉ ऑफ रिसीविंग में आता है, यानी कि उतना एक्शन तो आपको करना पड़ेगा ना।
जी। हम्म।
अगर उस टाइम कहे कि नहीं I don't care for it, मैं नहीं जाऊंगा, वो यहीं आए, पर वहाँ तो दरवाज़ा बंद है, तो वो अंदर कैसे आएगा?
राइट।
तो जब हम Law of Attraction में लॉ ऑफ रिसीविंग कहते हैं तो ये कहते हैं कि जो मैसेज आपको मिल रहे हैं वो आपको एक्शन लेना होगा, क्योंकि प्रकृति कभी भी खुद एक्शन नहीं ले सकती। वो आपको मैसेज दे सकती है, वो आपको अपॉर्चुनिटी दे सकती है, वो आपको रॉ मटेरियल दे सकती है। प्रकृति, जैसा हम सांख्य दर्शन में कहते हैं, तो आपको एक एक्शन लेना पड़ेगा। आप यूँ समझिए कि whatever God does to you it does through you. जो भी भगवान आपके लिए करता है वो आप ही के द्वारा करता है।
जी।
आप ही को खड़ा होना पड़ेगा, आप ही को पहल करनी पड़ेगी। इसीलिए ये जो वर्ड है इनिशिएटिव, यानी कि मुझे पहल करनी होगी, मुझे कदम बढ़ाना होगा, मुझे रेस्पॉन्स देना होगा। अगर आप रेस्पॉन्डर नहीं होंगे तो यूनिवर्स मानेगा कि now you no more need it, तो वो जो अमेजन की किताब है वो वापस चली जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि आपने दरवाज़ा नहीं खोला एक बार में, दो बार में।
बिल्कुल।
तो आपका काम है कि जैसे ही कोई आपको थॉट मिले, यहाँ पर एक चीज़ है, कई बार आपको थॉट मिल रहा है कि आप सारा मकान बेचकर ये पैसा लगा दो, नहीं, ये आपको इकोलॉजी के समझ के पॉइंट को समझना होगा। कुछ आपके पास ऐसे आइडिया आ सकते हैं जो बहुत खतरनाक हो सकते हैं, उनको अभी छोड़ दें आप, उन पर एकदम से आप बहुत बड़ा रिस्क ना लें। लेकिन बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे आई मीन मैसेज मिलते हैं कि चलो यार एक काम करते हैं, उस आदमी को मिलते हैं, आज बात उससे बात करने को मन कर रहा है, पता नहीं वो कौन करवा रहा है, और आपने उससे बात करी एंड सडनली I mean उसने कोई बात करते करते आपको कुछ बोल दिया।
जी।
जैसे कि मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बता रहा हूँ।
जी।
अब मेरी एक पार्टिसिपेंट ने बताया था लंदन में, मेरी अभी वो उन्होंने अभी एनएलपी किया, तो वो एक दिन मुझे बता रही थी कि राम सर आपको मैंने कैसे मैनिफेस्ट किया मैं बताती हूँ। तो उन्हें कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ है जो बहुत दिनों से चल रही है मेंटल स्ट्रेस की वजह से। तो एक दिन वो कह रही थी कि मैं पूजा कर रही थी, मेरे सामने भगवान की मूर्तियाँ रखी थी लंदन में ही, और मैं पूजा करते करते मुझे गुस्सा आया, मैंने कहा कि आप मेरे लिए कुछ नहीं करोगे, मैं भगवान से नाराज़ होगी। और मैं उन्होंने कहा कि आज मैं आपसे नाराज़ हूँ, और मैंने उनकी मूर्ति को उल्टा रख दिया, यानी कि मैंने उनका मुंह दूसरी तरफ मोड़ दिया।
जी।
हाँ, उन्होंने कहा कि सडनली आपकी एक स्टूडेंट का जो उनकी फ्रेंड है, उनका फ़ोन उनके पास आया दिल्ली से, और जो मेरी स्टूडेंट है यहाँ पर, उनका नाम भी मैं बता देता हूँ, उनका नाम सरिता है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा जी सरिता का फ़ोन आया, वो आपकी स्टूडेंट रही होंगी और वो मेरी फ्रेंड है। जबकि इससे पहले उन्होंने कभी फ़ोन नहीं किया मुझे, बहुत दिनों से दोस्ती है लेकिन ऐसी दोस्ती नहीं थी कि, और अचानक उन्होंने कुछ अच्छी अच्छी बातें बतानी शुरू कर दी जीवन के बारे में, माइंड के बारे में, जबकि मैंने उनकी रिक्वेस्ट भी नहीं करी थी। सही बात तो यह है कि उनको मेरे इशू का भी नहीं पता था।
जी।
और अचानक मैंने पूछा कि तुम ये जो बातें कर रही हो ये क्यों कर रही हो? उन्होंने कहा कि हमारे एक टीचर हैं, हमारे एक मेंटोर हैं, उनका नाम राम सर है, वो बताते हैं। तो उन्होंने कहा कि यही चीज़ें मुझे चाहिए and I immediately called you up.
जी।
तो इस तरह से समझने की कोशिश करिएगा कि कई बार आपको जो मैसेज मिलता है वो वैसे नहीं मिलता जैसे आप चाहते हो। जीवन में कई बार आपको अपॉर्चुनिटी वैसे नहीं मिलेगी जैसे आप चाहते हो, वो दूसरी फॉर्म में मिलेगी। हो सकता है कि मैंने कार मांगी यूनिवर्स से और आज कार ना मिले, लेकिन अचानक मुझे एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल जाए जहाँ से मैं लाखों रुपए महीना कमाना शुरू कर दूँ, जहाँ से मैं एक खूबसूरत शहर में बड़े लोगों से मिलना शुरू कर दूँ, और पता चला कि वो कार उससे ही पहले आ गई जित, जिस जितना मैं आई मीन समय दे रहा था।
राइट।
तो कई बार हम ये मानते हैं कि नहीं, मुझे ये अपॉर्चुनिटी ऐसी मिलनी चाहिए और इस समय पर मिलनी चाहिए। तो लॉ ऑफ रिसीविंग ये कहता है कि जैसे ही आप किसी भी चीज़ को सीख करते हो तो वो इवेंट क्रिएट हो जाती है लॉ ऑफ क्वांटम फिजिक्स के अनुसार।
जी।
लेकिन जब आप उस तक पहुंच रहे हो तो पहुंचना आपको ही पड़ेगा, यानी कि कदम आप ही को उठाने पड़ेंगे। कर्म, ये रूल ऑफ आई मीन कह सकते हैं कि ये कर्म का नियम है।
जी। सर जैसे आपने बताया कि हमारे थॉट्स हैं और उस थॉट किसी भी तरीके से वो आपको मिल सकते हैं। लेकिन नॉर्मली ये कहते हैं कि एक दिन में हमें 50,000 से 60,000 थॉट्स आते हैं। तो उस 50 से 60,000 थॉट में से हम ये क- पता कैसे करें कि ये पर्टिकुलर जो 10 या 20 या 30 थॉट आए हैं वही एक्चुअली हैं जिसके ऊपर मुझे काम करना है।
हाँ, यही तो, अगर हम इस चीज़ को थोड़ा सा प्यूरिफाई कर लें अपने माइंड को, तो आपके पास थॉट की कमी नहीं है। मेरे एक मेंटोर कहा करते थे, थॉट इज नॉट योर्स, विचार आपका नहीं है।
जी।
अगर वो आपने जनरेट किया है तो वो लाइक माइंडेड लोगों तक जाएगा ज़रूर। कई बार आपने देखा होगा कि एक आदमी पीएचडी कर रहा है एक सब्जेक्ट में और वो ये मानता है ये यूनिक टॉपिक है, लेकिन तभी पता चलता है वो तो धरती के दूसरे एंड पर वही टॉपिक कोई और भी तैयार कर रहा है, ज्यों का त्यों।
बिल्कुल। हाँ जी।
इसका मतलब है कि थॉट कहीं ना कहीं ट्रेवल कर रहा है।
जी।
और लॉ ऑफ सक्सेस में नेपोलियन हिल ने लिखा है कि ये थॉट ईथर के द्वारा रेडिएट होता है, जबकि इसी को हम आई मीन अद्वैत सिद्धांत में एनर्जी बोलते हैं कि ये एनर्जी के द्वारा ये थॉट ट्रेवल करता है, क्योंकि ये एनर्जी जो है ये इसके पास अपनी कॉन्शियसनेस है हमारे थॉट को लाइक माइंडेड लोगों तक पहुंचाने की।
जी।
जो लाइक माइंडेड लोगों तक जो थॉट जाता है वो भी Law of Attraction ही है। और लाइक माइंडेड लोगों तक ये थॉट क्यों जाता है, कैसे जाता है, ये तो 1950 में तय भी हो गया जिसका नाम था हंड्रेड मंकी सिंड्रोम।
जी।
एक टापू पर कुछ बंदर रहते थे, वो शकरकंद खाया करते थे, आई मीन वो फ्रूट्स खाया करते थे। छोटा सा टापू था तो वहाँ पूरे फ्रूट्स हटा लिए साइकोलॉजिस्ट ने देखने के लिए कि बंदर क्या करेंगे, क्या कैसे अब बिहेव करेंगे। तो वो जैसे ही फ्रूट हटाए तो अगले दिन एक मदर मंकी बच्चों के साथ रो रही, मीन परेशान थी, बच्चे रो रहे थे भूख की वजह से। तथा अचानक एक बंदर ने एक धरती को खोदा तो वहाँ पर शकरकंद निकले, स्वीट पोटैटो। उसने धोया और खाकर देखा तो वो लगा कि खाया जा सकता है। उसने सभी अपने सिबलिंग्स को, भाई बहनों को वो सिखा दिया और देखते देखते पूरे टापू में बंदरों ने उसे खाना शुरू कर दिया। ये मैजिक नहीं था। मैजिक ये था कि दूसरा टापू यानी कि एक आइलैंड जो 700 मील दूर है, वहाँ पर इस प्रजाति के मंकीज़ ने ये बिहेवियर करना शुरू कर दिया अचानक, जबकि वहाँ पर फ्रूट्स भी थे और उन्होंने इससे पहले शकरकंद आई मीन धरती में से निकाल कर नहीं खाई थी।
जी।
ये तब एक थॉट आता है कि हम जो है कलेक्टिव कॉन्शियसनेस के साथ जीते हैं, यानी कि अगर हम मैंने कोई थॉट लिया है तो वो थॉट उस आदमी तक ज़रूर चला जाता है जो उसके लिए बना है। अब सवाल उठता है कि हमारे पास तो पचास हज़ार थॉट बेकार के आते हैं और उसमें से हम उन थॉट को कैसे पकड़ें।
हाँ जी।
यहाँ पर सबसे बड़ा चैलेंज हमने यही कर रखा है कि हमने गार्बेज बहुत भर रखा है। उस गार्बेज में से समझ लीजिएगा कि आपके एक कमरे में भूसा भरा पड़ा है और उस भूसे में समझ लीजिएगा कमरा भरा पड़ा है टेन बाई टेन का भूसे से, और उस भूसे के अंदर दस कॉइन भी हैं सोने के जो आपको लखपति बना सकते हैं आज, ठीक है ना।
जी। बिल्कुल।
दस लाख के हैं और एक लाख का अगर एक कॉइन है तो ठीक है ना। लेकिन अब उस भूसे में से उसे कैसे निकालें? तो इसका मतलब यह है कि आपके पास कॉइन की कमी नहीं है, आपके पास इस भूसे की कमी है। जब मैं लोगों को एनएलपी पढ़ाता हूँ, मैं उनको सिर्फ एक ही बात कहता हूँ कि भाई आपके पास जो पास्ट के जितने भी आइडियाज़, रेफरेंसेस, बिलीफ और मेमोरीज भरी पड़ी हैं, जितनी जल्दी इनको आप साफ कर लें उतना ही तेज़ी से जो आपके पास खूबसूरत विचार हैं वो एकदम से आपके मानस पटल पर आपको टकराएंगे और वो आपके अंदर एक इंटेंसिटी क्रिएट करेंगे। गड़बड़ ये होती है कि अच्छे विचार जो आते हैं,
जी।
अच्छे विचार जो आते हैं वो आपके मानस पटल तक आते हैं, पर उनकी इंटेंसिटी से पहले बेकार के विचारों की इंटेंसिटी आपके मानस पटल को और आपकी हार्ट कॉन्शियसनेस को दबाए पड़ी है, खराब करे बैठी।
जी। खराब करे बैठी है।
ये वही वाली बात है कि मैंने दो बोतल शराब पी ली है और मैं उसके नशे में पड़ा हुआ हूँ। अब आप मुझे हिला रहे हो लेकिन मैं चाहकर भी नहीं उठ पा रहा हूँ।
जी।
अगर मैं शराब ना पीऊँ और मैं नींद में हूँ तो मुझे आप एक बार कहेंगे उठो जरा, तो एकदम से मेरी आँख खुल जाएगी।
बिल्कुल।
इन दोनों में बड़ा फ़र्क है।
ठीक है ना? तो बेसिकली जब हमारे पास पेनफुल मेमोरीज, पास्ट के ट्रॉमा, चाइल्डहुड की abuses, breakup, losses, grief, hatred, ठीक है ना, और और क्या कहते हैं कि बिना मतलब कि हमें टोंट, बेकार के रेफरेंसेस जब हमारे पास पड़े हैं, तो इन विचारों का जो हमारे पास आगमन है वो हो तो रहा है, पर वो हमें पता नहीं चल रहा। इसलिए ज़रूरी है कि जब मैं बार बार लोगों से कहता हूँ कि 20 मिनट के लिए आप 20 से 25 मिनट आप मेडिटेशन में बैठ जाएं।
जी।
पहले एक हफ्ते तक आपको इस मेडिटेशन में मन नहीं लगेगा। पहले एक हफ्ते तक, 7 दिन तक ये मेडिटेशन आपको पेन करेगा बॉडी में। मेडिटेशन का मतलब है सिर्फ आप अपने ऑब्जर्व करते रहें सांस को, सांस कहाँ से आ रही है, कहाँ जा रही है। 7-8 दिन के बाद सडनली आपको लगेगा कि आप शांत हो रहे हैं, यानी कि आपके जो वे बेकार के विचार हैं वो टक्कर नहीं मार रहे हैं। ऐसे में आप सडनली आपको देखना कि कोई अचानक फीलिंग आएगी और फीलिंग की पिक्चर भी बननी शुरू हो जाएगी। आप उठेंगे और अचानक आपको एक आइडिया आएगा, यार ये करते हैं, यार ये किताब लेते हैं। अचानक आप एक बुक जा रहे हैं मार्केट में, अचानक पता नहीं क्यों आप एक बुक स्टोर की तरफ मुड़ जाएंगे, पता नहीं वहाँ पर कौन सी बुक खरीद लेंगे और उसका पेज एक खोलेंगे और उसी में सब कुछ लिखा हुआ है। ये चीज़ें याद रखिएगा, ये ऐसे ही नहीं हो रही है। Somebody is guiding you at that time. याद रखिएगा, if you are ready to be guided then universal forces are ready to guide you. अगर आप गाइडेड होने के लिए तैयार नहीं और पहले से ही आप नशे में भरे पड़े हैं, तो अगर मैं पूरी तरह से नशे में बेहोश पड़ा रहूँगा तो कितने लोग मुझे उस समय अपनी बेस्ट इन्फॉर्मेशन मुझे देंगे? एक भी नहीं देंगे। ज़्यादा ज़्यादा ये कहेंगे भैया इसे एक छाया में डाल दो और इसके ऊपर एक चादर डाल दो, ये जब तक इसका नशा उतरा पड़ा रहेगा। इतनी से इतना ही तो काम करेगा मेरे लिए उस टाइम ये सोसाइटी।
जी, और अगर आई थिंक वो आपको इन्फॉर्मेशन दे भी रहे हैं तो आप रिसीविंग करने के मोड में ही हो, नहीं अवेलेबल हो उस समय।
बिल्कुल भी नहीं, कैसे ले लेंगे जब मेरे पास दूसरी चीज़ की का आई मीन इन्फ्लुएंस है। तो बेसिकली लोगों के पास ईगो का इन्फ्लुएंस इतना आ गया कि वो उस आइडिया को लेते ही नहीं है। ठीक है ना, उसके पास बेकार की जो पास्ट के जो पेन आई मीन बर्डन है उनकी वजह से नहीं लेते। उनके पास इमोशनल पॉइजन इतना है कि भरा पड़ा है, उनके पास अनसर्टेनिटी भरी पड़ी है लाइफ की, लाइफ की डेफिनेशन उनकी ख़राब हुई पड़ी है। हर जगह वो अपने स्टक स्टेट से जूझ रहे हैं, निगेटिव आइडियाज़ आ रहे हैं, नींद की कमी हो गई है। अपने खूबसूरत जो न्यूरोट्रांसमीटर हैं जो ट्रांसमिट करेंगे मेरे न्यूरॉन को चीज़ें।
जी।
फॉर एग्जांपल, आप मेलाटोनिन के बारे में आपने सुना है।
जी।
मेलाटोनिन के बारे में आप खुद सोचिए कि मेलाटोनिन की पावर क्या है। आपने आजकल देखा होगा कि वो मिड ब्रेन एक्टिवेशन होता है।
हाँ जी।
बच्चे पट्टी बांध लेते हैं और वो अगर उन्होंने किसी चीज़ को टच कर दिया तो वो नंबर पढ़ लेते हैं कि यार आई मीन एक करेंसी का नोट है, मान लेते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, और वो ऐसे ऐसे करेंगे और वो नंबर बता देंगे।
आँखों पे पट्टी, हाँ जी।
यानी कि वो उनकी उंगली टच कर दी उस नंबर को और वो यहाँ बता रहे हैं। पता है ये क्या है? ये कोई विशेष नहीं है, ये हमारे पास, सबके पास ये कला है। ये बेसिकली जब हमारे मेलाटोनिन की क्वालिटी बेहतर हो जाती है, जो पिनियल ग्लैंड रिलीज़ करता है, जब इसकी क्वालिटी बेहतर हो जाती है। अब हमारी तो इस उम्र में इतनी फ्लोराइड ले लिया, इतनी स्ट्रेस आ गई है कि इवन वही श्रिंक हो गई है, लेकिन बच्चों के पास तब तक वो ख़राब नहीं होती पिनियल ग्लैंड, तो वो अपनी मेलाटोनिन की क्वालिटी को बढ़िया रखते हैं।
जी।
जैसे ही मेलाटोनिन की क्वालिटी बढ़िया होती है तो मेलाटोनिन एक काम करती है, उसका नाम है ट्रांसडक्शन।
हाँ।
ट्रांसडक्शन का मतलब है कि एक सेंस को दूसरी सेंस में क्रिएट करना।
जी।
तो इसका मतलब है कि जब बच्चा उस कागज़ पर लिखे हुए नंबर के ऊपर हाथ फेर रहा है तो ये फीलिंग है, यहाँ तो टच है, लेकिन टच को इमीडिएटली मेलाटोनिन विजुअल में क्रिएट कर देगा, पिक्चर में क्रिएट कर देगा, और वो कहेगा number is five seven three eight one one six zero nine, और चौंक जाएंगे लोग, यार ये कैसे बता रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
वो ऐसे बता रहे हैं कि आपके पास ये क्वालिटी है। तो याद रखिएगा, जो यूनिवर्स के मैसेज हैं आपको जो मिल रहे हैं, वो कई बार विजुअल में नहीं मिलेंगे। जैसे आपके यहाँ टीवी लगा हुआ है, तो टीवी जो टीवी का जो एंटीना है या जो भी डिश है, वो किसी विजुअल को नहीं ले रही, वो तरंगों को ले रही है।
हाँ। वेव्स, हाँ जी।
टीवी उसे बदल रहा है विजुअल्स में।
जी।
तो इस कला को तो टीवी आपका ट्रांसड्यूसिंग इफेक्ट पैदा कर रहा है। उसी तरह से हमारा माइंड भी करता है। कई बार हमें कुछ लोगों को विजुअल दिखाई देता है, ये होने जा रहा है, और वो बता भी देते हैं ये होने जा रहा है, ये आदमी ऐसे करेगा, ये ऐसे घटना घटेगी। कई बार उनको फीलिंग आती है कि कोई मुझे तो डर सा लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा, कुछ को अच्छे अच्छा लग रहा, बहुत बढ़िया फीलिंग आ रही, कोई खबर अच्छी मिलेगी। कुछ को साउंड आती है, यानी कि जो वाइब्रेशन इस यूनिवर्स में है, उन्हें या तो कुछ लोग विजुअली लेते हैं ट्रांसड्यूस करके, या फिर कुछ ऑडिटरी यानी कि विजुअल बातों में लेते हैं, आवाज़ों में लेते हैं, और कुछ फीलिंग्स में लेते हैं। कई बार देखेंगे आप सुबह उठेंगे और you are not feeling good, and suddenly आप कहते हैं कि मुझे पहले ही पता था कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी, देखो ये आ गया मैसेज। तो ये आपके मैसेज मिलते रहते हैं, because the the vibe universe is vibrating the thought to your mind. The only thing is that whether you are catching them up और नॉट.
जी सर। तो सर इन ये जो यूनिवर्स से हमें सिग्नल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, इनको रिसीव करने के लिए हमें अपने आप पे के ऊपर क्या-क्या काम करना चाहिए?
पहला काम करना चाहिए कि आपके जो बिलीफ सिस्टम है, जो आपके बिलीफ सिस्टम है वो आपके फिल्टर बन चुके हैं। बिलीफ को समझिएगा, सभी लोग बिलीफ बिलीफ वर्ड बहुत बोलते हैं। आप एक फिल्टर को समझिएगा कि मैं इधर से कुछ डालूं लेकिन इधर कुछ और निकले, समझ गए।
जी।
तो बिलीफ सिस्टम ये फिल्टर है। मान लेते हैं आपने ये कहा कि मेरा कुछ नहीं होगा, मान लेते हैं मैं ये कह रहा हूँ भाई nothing will nothing good will happen with me, मुझे तो ये लगता है। बहुत सारे लोग हमारी वर्कशॉप में आके ये कहते हैं सर मुझे तो लगता नहीं मेरे साथ कुछ अच्छा होगा, तो फिल्टर लग गया कि कुछ अच्छा नहीं होगा। अब मान लेते हैं कुछ ऐसी चीज़ उसकी लाइफ में हो रही जो अच्छी हो सकती थी और वो ऊपर से तो जा रही है, लेकिन जैसे ही फिल्टर में से निकलेगी वो क्या निकलेगी कि मेरे साथ कुछ नहीं हो सकता।
कुछ नहीं हो सकता।
तो परसेप्शन क्या होगा, यानी कि इवेंट जो उसके लिए हो रही है वो सब अच्छी हो रही है, लेकिन जो फिल्टर के बाद जो निकला है वो वो परसीव करेगा कि मेरे लिए कुछ नहीं अच्छा हो सकता। जो अच्छा हो रहा था उसमें भी वो अच्छा नहीं पकड़ेगा और वो कहेगा देखो मेरे साथ अच्छा हो ही नहीं सकता। तो क्योंकि बिलीफ सिस्टम यही है। उसी तरह से पैसे का मान लेते हैं बिलीफ ले लिया, पहले पैसे के बिलीफ हमें बचपन से ही कोई बहुत अच्छे नहीं पढ़ाए जाते हमारी सोसाइटी में। भाई किसी लाला के घर में पढ़ाए जा रहे हो डिफरेंट है, किसी इंडस्ट्रियलिस्ट के घर में पढ़ाए जा रहे हो उनके बच्चों को ठीक है, पर एक आम आदमी के घर में वही पढ़ाए जाते हैं कि भाई पैसा मुश्किल से आया आता है, ठीक है ना, पैसा हाथ का मैल है, पैसा everything, money is not everything, कमाएंगे पैसा ही और मनी इज नॉट एवरीथिंग के ऊपर खूब डिस्कस भी करेंगे।
जी।
तो अब हमारा फिल्टर आ गया कि पैसा is not good for me. अब आप पैसे के लिए अपॉर्चुनिटी आपके पास आ रही है, आप उधर से अट्रैक्ट कर रहे हो, अट्रैक्ट कर रहे हो तो एक अपॉर्चुनिटी आपके पास आ भी रही है, आपको मैसेज भी मिल रहा है कि यार आज खन्ना साहब से बात कर लेते हैं, आपको मैसेज भी मिल रहे हैं यार एक काम कर लेते हैं ना, पैसे की एक इवेंट आ रही है फलां आदमी की, ज्वाइन कर लेते हैं, मन में आएगा। और कई बार आपने देखा नहीं, मैं अपनी वर्कशॉप में देखता हूँ कि कई बार लोग बैठे रहते हैं, रजिस्ट्रेशन जब होते हैं वेबिनार में, एक एक घंटे तक फालतू बैठे रहते हैं बाद में, क्योंकि वो एक तरफ चाहते हैं कि ये अपॉर्चुनिटी मेरे लिए है, पर उनका बिलीफ के बाद जो परसेप्शन है वो ये कहता है नहीं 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 तु, तुम इस काम को ना करो क्योंकि तुम्हारे लिए पैसा गलत है। तो वो क्या करेगा, अपने परसेप्शन को बेस बनाकर आई मीन चीज़ें ले लेगा। तो पहली चीज़ जो करनी है, हमें अपने बिलीफ सिस्टम को बदलना होगा।
जी।
बिलीफ सिस्टम बदलने के बाद आप अपनी पहचान को बदलें। अगर मैं बार बार यही कहूँगा कि नहीं मैं तो मिडिल क्लास आदमी हूँ, तो मिडिल क्लास वाले ही रूल आपको फॉलो करने पड़ेंगे। भाई आप टू बी बी एच के से ज़्यादा थ्री बी एच के तक आ सकते हो, और ज़्यादा ही अपर मिडिल क्लास है तो फोर बी एच के ले लो एक नोएडा में, ठीक है ना।
जी।
लेकिन रिस्क तो नहीं है ना। तो हमने आइडेंटिटी हमने अपनी बना ली। तो जब भी अगर आप किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट करें तो फिर अपनी आइडेंटिटी को भी बदलें। उसके बाद आप अपने माइंड को खाली करें। आपके पास पास्ट का बर्डन नहीं होना चाहिए। अगर मैं कुछ चीज़ों को बताऊं तेज़ी से जल्दी से सभी अपने दर्शकों को, तो पहली चीज़ है आप अपने पास्ट के सारे के सारे अनवांटेड इवेंट्स को हटाएं। नंबर दो, आप अपने प्रेजेंट में अगर चीज़ों से चैलेंजेस से छोटा मान रहे हो अपने आप को, तो ये आपके लिए बर्डनसम फीलिंग है। आप अपने इमोशनल पॉइजन को बाहर निकालो जो भरा पड़ा है बचपन से, किसी के लिए, किसी रंजिश की वजह से, कोई या डर है, कोई आपके पास कोई फोबिया नहीं होना चाहिए, आपके पास कोई ट्रिगर नहीं होना चाहिए बेकार का।
आपके पास बेकार की साउंड भरी हुई नहीं होनी चाहिए जो लोगों की भरी पड़ी है, तुमसे कुछ नहीं होगा, पैसा बेकार की चीज़ है, बीमारियां ठीक नहीं होता, कोई Law of Attraction नहीं होता, सब बेकार की बात है। कई बार लोग चिल्लाते हैं, बहुत सारे मैंने एक यूट्यूबर को भी देखा, ये कोई साइंस नहीं है। मैं कई बार कहता हूँ यार तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, तुम्हारे लिए साइंस नहीं है, तुम्हें ये प्रूव, तुम भी ये प्रूव नहीं कर सकते हो, लेकिन कई लोगों का तुमने बिलीफ भी खराब कर दिया, बहुत सारे लोगों का। कई बार लोग मुझे कहते हैं कि सर इस बीमारी के पीछे ये आपका ये जो थॉट है देने का कि ठीक कर सकते हो, इसके पीछे साइंस क्या है? तो मैं धीरे से कहता हूँ क्या सारी चीज़ें साइंस से चल रही हैं आपकी लाइफ में?
नहीं।
आप, आप किस दिन परेशान थे हॉस्टल में और आपकी मदर रात भर नहीं सो पाई और सुबह ही उन्होंने फ़ोन किया कि बेटा रात तुम परेशान थे ना? हाँ माँ। तुम्हें कैसे पता चला? बस मुझे पता चल गया। इसके पीछे क्या साइंस थी? 700 किलोमीटर दूर वो मंकीज कैसे वही बिहेवियर ले रहे हैं जो इस टापू पर इस प्रजाति के बंदरों ने लिया, दूसरी प्रजातियों के बंदरों ने क्यों नहीं किया? इसके पीछे क्या साइंस है? अचानक आप जिस आदमी को याद कर रहे हैं उसका फ़ोन बज रहा है, इसमें क्या साइंस है? अगर ये साइंस नहीं है और ये एक आधा आदमी के साथ होता तो होता, ये सबके साथ हुआ है। कई बार जिसको आप याद कर रहे हैं एकदम से वो सामने दिखाई दे जाता है, अरे यार मैं तुम्हें याद कर रहा था।
राइट।
आप किसी को याद करते हैं उसका फ़ोन बज रहा होता है। ये हर एक के साथ हुआ तो इसका मतलब है कोई कोई साइंस है यहाँ पर। अब अगर साइंस वहाँ नहीं पहुंची तो ये साइंटिस्ट, साइंटिस्ट की बेवकूफ़ी है, मैं तो ये कहूँगा, या अज्ञानता है।
जी।
अगर किसी चीज़ की अज्ञानता है तो उसे आप फैक्ट को क्यों नेग्लेक्ट कर रहे हो? कई बार आपने देखा है जो प्लेसिबो इफेक्ट है वो तो कंप्लीटली साइंस भी मान चुकी है उसको कि जिन लोगों को उन्होंने गोलियां खिलाई और ये कह दिया कि इसमें कुछ नहीं है, वो बीमार के बीमार रही, और जिन लोगों को उन्होंने सिर्फ खड़िया खिलाई यानी कि चौक खिला दिया, सिर्फ मीठी गोलियां खिला दी और ये कह दी ये बहुत पावरफुल है, वो ठीक हो गए।
जी।
बीमारी तो इसका मतलब है कि माइंड के परे भी कुछ, आई मीन बॉडी के परे भी कुछ था, और वो माइंड था, और माइंड में क्या था? बिलीफ था। तो अगर आप अपने बिलीफ को बढ़िया कर लें, पास्ट के जितने भी आपके बेकार के बिलीफ हैं, बेकार के पॉइजन है, बेकार की आपकी आई मीन ओवरवेलमिंग इश्यूज हैं, उनको रिजॉल्व करें और एक बार ओपन रहें। यानी कि आप Law of Attraction के लिए क्यूरियस होना बेहद ज़रूरी है। ये ये वर्ड मैं छूट रहा था, याद आ गया। क्यूरियस होना ज़रूरी है, यानी कि उत्सुकता से भरे हुए हों। यार मैं इस काम को कैसे कर सकता हूँ, यार ये प्रॉब्लम आ रही है, इसको मैं चैलेंज में कैसे बदलूँ, किस आदमी से बात करूँ, क्या करूँ, इसे मैं और कैसे बढ़िया तरीके से कर सकता हूँ, इसमें और कौन सा तरीका हो सकता है, क्या मैं इसको अकेले कर सकता हूँ। अच्छा, इससे मैं अगर दस मिनट बात करूँ एक बार घूम के, कई बार मैं अपने आप ही देखता हूँ कि जो एक न्यूज़पेपर में वो आता है ना, जिसमें हम नंबर भरते हैं सुडोकू, ठीक है ना, तो कई बार मैं रुक जाता हूँ फाइव लेवल पर और मुझे मालूम होता है कि जैसे ही मैं जगह बदलूंगा और एक राउंड लगाऊंगा तो मुझे ये ब्रेक थ्रू मिल जाएगा।
सुडोकू।
And I do it, I do it because I want to keep my brain active. तो मैं उस, उस नंबर को इस तरह से लॉजिकली सोचता रहता हूँ, विजुअलाइज भी करता रहता हूँ। तो अचानक वो ऐसा क्यों हो रहा है?
इसका मतलब है कि हमारा माइंड हमारी सोच से परे है, हमारा माइंड हमारी सोच से परे है। और जब सोच वहाँ तक अगर नहीं गई, जब चली जाएगी हम उस साइंस को भी मान लेंगे। वही वाली बात है कि पहले चिड़िया उड़ी या पहले न्यूटन ने ये बताया कि कैसे उड़ते हैं।
जी। <laughs> राइट।
पहले तो चिड़िया उड़ी ना भाई, अब हवाई जहाज कैसे उड़ता है ये तो आज पढ़ाया जा रहा हमें, ठीक है ना, कि वो ये होता है, यहाँ वैक्यूम बनता है, ये हवा खींचता है।
हाँ जी।
भैया चिड़िया को तुमने बताया था क्या? इस हंस को तुमने बताया था क्या? जो बाज उड़ रहा है इसे तुमने बताया था क्या? ये तुम्हारी साइंस से परे है ना। इनसे कौन कहने लगे साइंटिफिक साइंस बताओ इसके पीछे उड़ने की, वो कहेंगे मुझे नहीं पता बट मैं शिकार पकड़ के ला सकता हूँ दो मिनट में।
सही बात है।
साइंस के परे बहुत सारी चीज़ें हैं और साइंस अभी इवॉल्व नहीं हुई है, और जो इतनी हु-, जितनी इवॉल्व हुई है वो झूठ साबित हो रही है। न्यूटन की फिजिक्स साबित हो रही है झूठी क्वांटम फिजिक्स पर।
क्वांटम फिजिक्स, जी।
कमाल की बात है ना। पहले हमें ये बताया गया था कि एटम के अंदर घूमता है इलेक्ट्रॉन, बोहर का रूल, और अब बताया जाए वहाँ कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, वहाँ सिर्फ वेव है, जिसे ऑब्जर्व करते हो तो इलेक्ट्रॉन बनता है।
तो यानी कि सर जो न्यूटन की साइंस से हमारे जो बिलीफ बन चुके हैं, या तो अब उन्हें तोड़ना पड़ेगा, नहीं तो हम क्वांटम फिजिक्स को कहेंगे नहीं आप आई I mean mean, ये तो हो ही नहीं सकता, एनर्जी पे हमें कंसंट्रेशन नहीं करना क्योंकि मटेरियल मैटर हमारे सामने खड़ा है।
तो
तो ये तो कंप्लीटली अपनी ही जो एजुकेशन है उसे आई I mean mean, कहते हैं ना रीलर्न अनलर्न अनलर्न करना होगा आपको, राइट?
हाँ बिल्कुल ऐसी करना होगा, पहले अनलर्न करना पड़ेगा फिर रीलर्न करना पड़ेगा, क्योंकि आप उसे लर्न कर चुके हैं। यही तो है। अब अगर क्वांटम फिजिक्स के जितने भी किताबें आ रही हैं observer effect के, whenever you observe you create the reality. Newton की फिजिक्स कहती है नहीं नहीं ऐसा तो है ही नहीं, रियलिटी इज ऑलरेडी क्रिएटेड. तो उसमें तो दोनों चीज़ें अलग हैं। अब साइंस यही तो कह रहा है कि वो ये जो मोनिज्म यही तो कह रहा है कि हो सकता है कि अभी आप किसी चीज़ का ड्रीम करते हो और वो पूरी हो जाती है। और जो मना कर रहा है ना यूट्यूब पर भी जो कह रहा है कि नहीं नहीं ये नहीं होता, वो भी रोजाना Law of Attraction he I mean उम्मीद ही कर रहा है कि मेरे इतने सब्सक्राइबर हो जाएं, म-, मेरे इतने व्यू आ जाएं।
व्यू आ जाए, व्यूज़ आ जाएं।
वो सीख रोजाना कर रहा है और वो सीख करते करते ही अपनी क्वालिटी भी बढ़िया कर रहा है।
जी।
भाई जब आप सीख, सीकिंग कर रहे हो तभी तो आप एक्शन ले रहे हो ना। तो एक्शन, यही तो Law of Attraction है। अगर मैं इफ आई सीख के मैं इस आई मीन स्टूडियो को और बेहतर बनाऊं तो एकदम से आइडिया आ जाएगा कि यार बढ़िया बनाने के लिए इसको यहाँ से ऐसे कर लेता हूँ। इसका मतलब है कि the moment you are seeking you are creating some idea.
Right.
समझ गए मेरी बात? इसका मतलब है कि whatever idea you are living in today you have sought somewhere deeply in, in your mind. जिस आइडिया को आज आप जी रहे हैं, जिस लाइफ को आप जी रहे हैं, जाने अंदा-, जाने में, जाने अनजाने में आपने उसको सीख किया है, उसकी जिज्ञासा रखी है। जिस यूट्यूब चैनल पर वो आदमी या मैं अब बोल रहा हूँ, पहले उसने एक आइडिया लिया होगा ना कि मुझे भी यूट्यूब चैनल खोलना है पहले दिन, और उसके अगले मोमेंट पर उसने खोला था ना।
हुँ, बिल्कुल।
ये थोड़ा जाता कि मैं खोल लेता हूँ और फिर सोचूँगा, नहीं। तो इसका मतलब है first you observe, then the thought comes to you, it gives the potential to you, it gives the options to you, और फिर आप एक्शन लेते हैं and the work is done.
Ji.
Simple यही तो है, सिंपल यही तो है। Law of Attraction को आप दूसरी दुनिया का रूल क्यों मान रहे हो? हमने पहले सोचा कि हम पॉडकास्ट करेंगे, हमने एक आइडिया लिया, आइडिया लेते ही हमने एक टॉपिक को ले लिया कि हमारा आधा टॉपिक तो बच ही रहा है, एकदम से हम यहाँ बैठ गए, क्योंकि हमने सबसे पहले क्या किया था कि चलो पॉडकास्ट करते हैं, तो rest of the actions are going into the line,
जी। Chain में बनते गए एक्शन।
chain chain में बनते जाएँगे और वो अपॉर्चुनिटी आती जा रही है।
जी।
और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि हमें ऐसा कोई भी व्यूअर मिलेगा जो पहली बार देख रहा होगा,
राइट।
इसका मतलब वो we have attracted them, rather he has attracted us. So यही तो Law of Attraction है, when the things are going the way you are wanting them, simple,
जो आप सोच रहे हो वही आपके सामने आना शुरू हो जाता है।
वही आना शुरू हो गया। क्योंकि आपकी रियलिटी जैसी आप विजन को आगे देखते हैं तो यहाँ की रियलिटी है मेरे पीछे की खत्म हो गई, मैं इधर से निगाह पीछे की तरफ करता हूँ तो ये रियलिटी खत्म हो गया, पीछे की दिखाई दे रही।
जी।
The wherever you observe the reality occurs there, wherever you put your vision the reality exist there. यही डॉक्टर अमित गोस्वामी ने लिखा है, every time you observe you create a reality.
जी।
और जब मैं एक कार में बैठा था और एक रेड लाइट पर कार रुकी और मैंने सामने बिल्डिंग को देखा, एंड अचानक वो बिल्डिंग मैं रोज़ ही देख रहा था, लेकिन अब मैंने देखा तो मुझे डिफरेंट दिखाई दी कि इसके बगल वाली ये भी बिल्डिंग है, because now I am observing and it is appearing.
Right.
और जैसे ही कार मुड़ी वहाँ से तो अब वो डिसअपियर होगी मेरे लिए, लेकिन नई रियलिटी अपियर हो गई।
Right.
So your realities are appearing the moment you observe.
Ji. Sir इसी से ही मिलता-जुलता एक सवाल मेरे माइंड में अभी आया है कि जब हम बहुत लोगों को देखते हैं, ये एक नॉर्मल सवाल होता है कि I am not earning that much of money जितना मुझे अर्न करना चाहिए, राइट? तो that is my present reality. लेकिन अगर मैं पास्ट में जाऊँ, थोड़ा और पीछे 5 साल पीछे, 10 साल पीछे, तो दैट मैं ये कैसे मान लूँ कि ये जो रियलिटी है ये कहीं न कहीं मैंने ही बनाई है अपने लिए। क्योंकि मैं तो चाहता हूँ, मैं आज भी चाह रहा हूँ कि मुझे पैसा चाहिए, मुझे सेहत चाहिए, मुझे धन चाहिए, मुझे अच्छे रिश्ते चाहिए, अच्छी जगह पे मैं रहना चाहता हूँ। लेकिन प्रेज़ेंटली सिचुएशन तो कहीं न कहीं वो है कि मैं पैसे के लिए बहुत मेहनत कर रहा हूँ। तो कहीं न कहीं ये रियलिटी मैंने अपने पास्ट में बनाई होगी, जो आज मैं जी रहा हूँ, राइट? तो कहाँ मैंने वो गलती कर दी जिस वजह से मुझे अ, रिज़ल्ट इतने ख़राब मैं देख पा रहा हूँ अपनी रियलिटी में?
हाँ, ये यही तो है, जब हम गोल सेटिंग करते हैं उसका एक बहुत बड़ा साइंटिफिक फैक्ट है। लोगों ने गोल सेटिंग सिर्फ ये कह दी कि देखो तुम इस चीज़ को पालो और फिर मज़े करना।
जी।
गोल सेटिंग बेसिकली की creating the reality in your future है।
मान लेते हैं आज आप एक्स अमाउंट कमा रहे हो और वो आपके लिए काफ़ी नहीं है, और आप चाहते हो कि मैं पाँच साल बाद एक डिफरेंट रियलिटी को जीऊँ, लेकिन अभी तो मेरे पास एक्स अमाउंट है। तो अब सवाल उठता है कि क्या आपने बाकी रूल लगाए? नंबर एक, रूल ऑफ इमेजिनेशन लगाओ। What else I can do, what else I can do, and imagine करो कि अब आप अपनी पोटेंशियल को एक्सपेंड कर रहे हो। जो भी आप काम कर रहे हो अभी और बहुत सारे ऐसे काम हैं जो अभी आप कर सकते हो या फिर करना सीख सकते हो।
राइट,
ऐसे बहुत सारे मेंटोर हैं जिनसे अभी आप नहीं मिले हो, आप उनको ढूंढ सकते हो।
राइट,
ऐसी बहुत सारी किताबें, कोट्स या आई मीन थ्योरीज हैं जिनको आपने नहीं पढ़ा, उन्हें पढ़ सकते हो।
राइट,
ऐसे बहुत सारे आपके पास स्किल्स बाकी हैं जिन्हें आप पाँच साल में नहीं, अगले छः महीने में टॉप पर सीख सकते हो।
राइट,
ठीक है ना? You could be the best chef, you could be the best fashion designer even when you don't have any background in six month only. These are in six month. You can create some some very good app और you can create some machine that can change people's lives. याद रखिएगा, ये ये आइडिया आपके पास तब आएंगे जब आप इस डेस्परेशन में रहें, पॉजिटिव डेस्परेशन में कि मैं इस जगह को छोड़ना चाहता हूँ नंबर एक, और मैं यहाँ पहुँचना चाहता हूँ। जब आपके पास एक बड़ा गोल होता है कि आपको दिल्ली से मुंबई जाना है और आपको पता है कि दिल्ली एयरपोर्ट से आप प्लेन पकड़ेंगे, मुंबई चले जाएंगे, लेकिन अभी जब आप दिल्ली में सुबह ही आप तैयारी कर रहे थे, बैग लगाकर तैयार हुए, तो पता चला है कि ये तो बारिश बड़ी तेज़ हो रही है, पर आपके पास रीज़न बहुत बड़ा है कि मुंबई तो पहुंचना ज़रूरी है। अब आपको कोई नहीं रोक सकता, कोई ना कोई तरीका आप निकालेंगे, चाहे कुछ भी करें।
जी,
आप ये कह रहे हैं कि जी अभी कार नहीं आ पा रही है, आप पड़ोसी को एक ऐसा ऑफर दे देंगे कि भाई तुम मुझे यहाँ तक छोड़ दो, वहाँ से मुझे मेट्रो मिल जाएगी, मेट्रो से मैं आई मीन एयरपोर्ट मेट्रो में बैठ जाऊँगा and I will pay you this much. ठीक है ना, ठीक है ना, और whatever you have done for them and you can say that I will do for it, but मुझे ये जाना ही है।
राइट,
यानी कि इसका मतलब है कि जो रीज़न आपने वहाँ पर Law of Attraction से बनाया हुआ है या वो इस इवेंट को बनाया हुआ है कारण देकर, वो वो बेसिकली आपको कंपेल कर रही है नए आइडिया क्रिएट करने के लिए। अगर वो रीज़न आपके पास स्ट्रांग नहीं है तो आपके पास रुकना भी एक ऑप्शन हो सकती है, कल चले जाएंगे।
बिल्कुल,
जीवन में याद रखिएगा, प्रेजेंट में हम नए आइडियाज़ को इसलिए नहीं लेते हैं because we start enjoying our present. जैसे ही हम अपने प्रेजेंट को जीते हैं, और कई बार क्या होता है कि हमें एक चीज़ का नहीं पता होता, वो ये होता है कि जब भी हमारे पास सक्सेस मिलती है तो उसको एंजॉय करने के बाद, सक्सेस को सेलिब्रेट करने के बाद इमीडिएटली हमें नई नई लेवल पर जाने की तैयारी करनी होती है। कई बार हम अपने सेलिब्रेशन को एक्सटेंड कर लेते हैं। सो कई बार जो लोग परेशान है ना जीवन में, वो इसलिए परेशान है कि they are enjoying the extended celebration.
जी,
भाई आपने एक साल पहले करोड़ों रुपए कमा लिए थे, हाँ जी, अभी आप उसको एंजॉय कर रहे हो, उस उस यूफोरिया को। तब से अब तक तो गंगा में बहुत पानी बह चुका, भाई जिस दिन आपने करोड़ रुपए कमाए थे और अगर तुम पैसे के लिए ही ग्रोथ को मान रहे हो, मीनिंग वहीं से आ रहा है, तो फिर उस, उसकी पार्टी कर ली थी उस दिन, हाँ जी आपने चेक देख, आई मीन अपना अकाउंट देख लिया था, हाँ जी, उन्हें आपने इन्वेस्ट भी कर दिया था, हाँ जी, आप आगे बढ़ो ना।
राइट।
अगर आप कंपाउंडिंग इंटरेस्ट, कंपाउंडिंग ग्रोथ नहीं कर रहे हैं तो यू आर डिग्रोइंग। तो बेसिकली कई बार आम आदमी ये कहता है this is my goal only कि मुझे नाइन टू फाइव का जॉब मिल गया है, मेरा टू बी एच के बन गया है, मेरे बच्चों का एक स्कूल में एडमिशन हो गया है, बाकी मेरे पास टीवी है और शाम के चाय और पकौड़े हैं, मेरी लाइफ बढ़िया है। जब लाइफ बढ़िया होगी तो याद रखिएगा, the good is enemy of better, good is always an enemy of the better.
ji.
अगर आप गुड में आई मीन रहने लगे तो फिर बेटर की तरफ नहीं जाएंगे, क्योंकि आप उस आइडिया की को लेंगे ही नहीं। तो आपको हमेशा लॉ ऑफ इमेजिनेशन लगाना पड़ेगा कि पाँच साल बाद मैं किस लाइफ को जीऊँगा।
जी।
लॉ ऑफ कंसिस्टेंसी लगाना पड़ेगा, लॉ ऑफ रिसीविंग लगाना पड़ेगा। ये नहीं कि पाँच साल बाद मुझे चाहिए ये, और आज आपको एक मेंटोर दिखाई दे रहा है बहुत बढ़िया, लेकिन वो कह रहा है भैया पाँच लाख रुपए लगेंगे, आप कहते हैं छोड़ो ना, छूट गया ना, फिर तो वो पाँच साल भी छूट गए। You will live the same life that you have been living because you are going in the same direction.
right.
Direction तो कोई और बताएगा ना आपको कि इधर नहीं इधर जाना है, बस वो आपको बता देगा। तो you have to pay for that change, ये है वो।
और वो पे किसी भी रूप में हो सकती है, आपकी कंसिस्टेंसी के रूप में, आपके एक्शंस के रूप में, आपके लॉ ऑफ इमेजिनेशन को लगाने के रूप में, आपको अपने बिलीफ चेंज करने के रूप में, राइट?
यस, बहुत सारे तरीकों से। बल्कि मैं कहूँगा कि जब आप किसी बड़े बदलाव को करते हैं तो सिर्फ एक पार्ट नहीं बदला जाता, सभी पार्ट्स को ठीक किया जाता है। अगर आप अपनी कार को ठीक कराएंगे ना जिस दिन, तो ये नहीं होगा कि एक बोल्ट पुराना ही डाल दो, नहीं, वो भी बदल दो। तो बहुत सारी चीज़ों को आपको नए माइंड को, जब भी आप नई डायरेक्शन में नई जगह पर जाना चाहते हैं तो you have to get the new mind. ये सबको समझना चाहिए। मैं भी अपने दर्शकों को यही कहूँगा कि अगर आप नए परिणाम चाहते हैं लाइफ में तो you have to create the new mind, you have to create the new body, you have to create the new gene, you have to create the new energy. जैसे ही आप इसे बदलेंगे तो you will, you will find the new people, you will find the new opportunity, you will find the new money, you will find the new success. लेकिन अगर वो आपको, आपका वही पुराना माइंड है, वही पुराने बिलीफ हैं, वही पुरानी वैल्यूज़ हैं, वही पुरानी आपकी सोच है, वही पुराने काम है, तो याद रखिएगा वही पुराने लोग मिलेंगे, वही पुरानी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वहाँ तो है ही नहीं हल्की, और वही पुराने रिजल्ट मिलेंगे और वही पुरानी एंग्जाइटी मिलेगी।